हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Students Life में। तो अगर आप अपने Roll number को जानना चाहते हो और अपने Admit Card को डाउनलोड करना चाहते हो तो इस वीडियो को आप पूरा शुरू से लास्ट तक देखें, क्योंकि मैं स्टेप वाइज पूरा प्रोसेस बताऊंगा कि आप कैसे Term 1 के Admit Card को डाउनलोड कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आपको एक लिंक मिलेगा, तो उस वाले लिंक पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप उस लिंक पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे इस वाले पेज पे पहुँच जाओगे, जैसा कि यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा। अब यहाँ पे अगर आप अभी Class 10th में हो और अगर 10th का अगर आपको Admit Card download करना है तो इस पर क्लिक करना है, और अगर 12th का डाउनलोड करना है तो इस वाले पे क्लिक करना है, ठीक है। जैसे अगर मुझे 10th का डाउनलोड करना है तो इस पर मैंने क्लिक कर लिया। अब यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमें कुछ डिटेल्स फिल करने होते हैं। जैसे सबसे पहले हमें एक कैंडिडेट्स का नाम लिखना रहता है, ठीक है। तो आप अपना नाम लिखोगे। जैसे मैं किसी एक स्टूडेंट का आपको Admit Card download करके भी दिखाता हूँ। जैसे मेरी एक स्टूडेंट है राखी कुमारी, तो मैंने यहाँ पे राखी कुमारी का जो है नाम लिख रहा हूँ। सबसे पहले मैंने यहाँ पे राखी लिख लिया, इसके बाद यहाँ पे हमने कुमारी लिख लिया। एक बात का आप ध्यान रखें कि ये जो डिटेल्स है ये आपको गलत फिल नहीं करना है। अगर आप यहाँ पे गलत फिल करोगे तो फिर आपका जो Admit Card है वो डाउनलोड नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जो डिटेल्स है ये सारे डिटेल्स आपको सही सही भरने हैं, ठीक है ना। यहाँ पे मदर्स नेम है तो यहाँ पे मैंने मदर्स नेम भर दिया, ठीक है। इस तरह से आपको जो डिटेल्स है वो फिल कर लेना है। और लास्टली यहाँ पे जो डेट ऑफ बर्थ है, मैं यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ फिल कर ले रहा हूँ, ठीक है। जो भी यहाँ पे डिटेल्स है ये सारे आप लोग को यहाँ पे इस तरह से फिल कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने डिटेल्स फिल कर लिया है और डिटेल्स फिल कर लेने के बाद आपको यहाँ पे सर्च डेटा पे क्लिक करना है। तो जैसे ही हम यहाँ पे सर्च डेटा पे क्लिक करते हैं तो देख सकते हो यहाँ पे जो है जो भी स्टूडेंट्स है इसका यहाँ पे roll number, school number show कर रहा होगा, स्कूल का नाम शो कर रहा है। अगर आप Admit Card download करना चाहते हो तो इस वाले पे आपको डाउनलोड पे इस तरह से क्लिक करना है और डाउनलोड पे इस तरह से क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि डाउनलोडिंग शुरू हो चुका है और ये डाउनलोड होके आपका सिंपली जो है वो ओपन भी हो जाएगा। जैसा कि यहाँ पे अभी आप देख रहे हो, जिसमें आपको यहाँ पे सारी डिटेल्स देखने को मिलेगी। Roll number, यहाँ पे ये जो Roll number है वर्ड्स में लिखे हुए हैं, डेट ऑफ बर्थ आपको दिख रहा होगा, स्कूल नंबर दिख रहे हैं, एग्जामिनेशन किसका है, candidates name, mother's name, father's name और जो स्कूल का नाम है ये भी हमें देखने को मिल रहा है। तो जितनी भी सारी चीज़ें, सारी डिटेल्स है वो यहाँ से देख के आप डाउनलोड कर सकते हो। तो ये कुछ प्रोसेस है जिस प्रोसेस से आप अपने Admit Card को डाउनलोड कर सकते हो। हो सकता है आपके स्कूल कार्ड में Admit Card दिया जाए और में भी ना दिया जाए, तो अगर नहीं दिया जाता है तो आपको इसी तरह से यहाँ से डाउनलोड करने होंगे, और अगर दे दिया जाता है तो फिर आपको डाउनलोड करने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन अगर आप अभी अपने Roll number को जानना चाहते हो कि मेरा Roll number क्या है, तो यहाँ से आप अपने Roll number को देख सकते हो, चेक कर सकते हो। बस एक बात का आपको ध्यान रखना है कि जो डिटेल्स है वो आपको गलत फील नहीं करना। अगर आप गलत फील करोगे तो फिर ये जो Admit Card है वो आपका शो नहीं होगा। सो आज के लिए बच्चों बस इतना ही। और भी इसी तरह की लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन पाते रहने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखें। Thank you.